नमस्कार मेरे प्यारे किसान भाईयो, स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल दा टेक्निकल किसान प्रभीम राजबूत पर आज मेरे किसान भाईयो, आज मैं आपको एक ऐसी जानकारी देने वाला हूँ, जिससे क्या है आप गेहूं के पैदावार में कम से कम 15-20% की प तरीका आज मालिया तो, वो तरीका क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूँ, आप वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखिए, वो तरीका है, मान के चलो जब आपके गेहूं में, गोम्ना में जब बाली होती है, तो इस टाइम क्या है, आपने अपने खेत में परयाप्त न और उसके साथ में कम से कम पांच से आठकलू भीया की पोटास, ये दोनों कॉम्बिनेशन मला के पानी पे, जब आप पानी लगाएं खेत में, तो फेंटे के वे, गोल के द्वारा आप देदें, तो उससे क्या रहता है आपके खेत में, कम से कम बतारों में आपको 15 से 20 पर उससे क्या रहेगा आपके जो गेहूं हैं, उसमें कम से कम 15 से 20 परशेंट की गेहूं में पैदावार आपको जरूड देखने को मिलेगी, पहली चीज़ रहती है बाबुजी उसमें क्या रहता है, शुरुवात में आप गेहूं की फसल क्याया है, गेहूं की फसल में आप दो बार पोटास जरूर लगाएं, पहली बार जब आपने बवाई करनी है उसमें दसकलूबिया की पोटास जरूर डालें आप, और दूसरी बार जब आपके कोथ में बाल हो गेहूं की उसमें एक बार पोटास डाल दें तो आप 100% आपकी 15 से 20% की बड़ोत्तरी पैदाव आप यह तरीका जरूर आजमाना, 15 कम से कम जब आपकी गोबना में बाली हो तो इस टाइम कम से कम, 8 कलूबिया की पोटास और 5 कलूबिया की यूरिया, पानी पे घोल के द्वारा जरूर दें आप, यह प्रेक्टिकल किसान वाई हो आप जरूर करके देखना, यह गेहूं क तरीका जरूर गरें